दोस्तों, आप देख रहे हैं Sundar Bihar. देखिए, स्नेक हेड मछली का शिकार करने के लिए बड़ा वाला स्नेक हेड जैसे इस video में दिखाई दे रहा है, या इससे बड़ी स्नेक हेड मछली का शिकार करने के लिए या सौरा मछली शिकार करने के लिए दोस्तों एक बेहतरीन चारा है जिसको मैं यहाँ पे दिखाऊंगा fishing हुक में लगा करके कई किस तरह से लगा हुआ है। तो दो चारा मैं यहाँ दिखाऊंगा, दोनों तरीका से बेहतर शिकार होता है। एक चारा जो है वो पानी का जो टॉप लेवल है उसके ऊपर रखना चाहिए, मतलब पानी के टॉप लेवल से ज़्यादा नीचे नहीं होना चाहिए। ज़्यादा से ज़्यादा पानी का टॉप लेवल से एक मीटर नीचे होना चाहिए, उससे ज़्यादा नीचे नहीं, तो उसमें मछली शिकार ज़्यादा तेज़ी से पकड़ती है। दूसरा चारा जो है, जो कीड़ा का इस्तेमाल किया गया है, वो आप पानी के गहराई में डाल सकते हैं। जैसे bubblar का इस्तेमाल नहीं करते हैं, सीधा fishing हुक पानी में डाल देते हैं, या बड़ा सा डोरी में fishing हुक डालकर उसको गोल गोल घुमा के दूर पानी के अंदर डालते हैं। तो दोनों तरीका मैं दिखाऊंगा। तो सबसे पहले मैं दिखाता हूं आपको बिना bubblar के जिस चारा का हम इस्तेमाल करेंगे वो। तो देखिए दोस्तों, यहाँ fishing हुक में हमने एक कीड़ा लगाया है जिसको हमारे तरफ बोलते हैं सुगा। इसको आप ढूंढ लीजिए, कहीं भी घास के ऊपर मिल जाएगा। मिलने के बाद से fishing हुक में इस तरह लगा दीजिए, बिना bubblar bubblar के आप पानी में डालिए इसको और डाल करके स्नेक हेड या garai_machhli या सौरा मछली का शिकार कीजिए। चाहे तो आप धान के खेत में, तालाब में, नदी में, नहर में, हर जगह से आप इस चारा का इस्तेमाल करके शिकार करेंगे। दोस्तों अब मैं दूसरा वाला चारा दिखाता हूँ। देखिए दोस्तों, दूसरा तरीका ये है, जिंदा पोठिया मछली को इस तरीके से जैसे हमने fishing हुक में लगाया है उस तरीके से लगाइए। लगाने के बाद से आप पानी का टॉप लेवल पर इसको रखिए, यानी bubblar के साथ में इस मछली को आप पानी के टॉप लेवल पर रखिए। फिर देखिए किस तरह से स्नेक हेड आती है इसको शिकार करने के लिए। लेकिन ध्यान रखना है दोस्तों, आप पानी के किनारे खड़े हैं तो इसको थोड़ा दूर फेंकना चाहिए ताकि मछली आसानी से आए बिना डरे हुए और आपको शिकार मिले। तो दोस्तों इसका ख्याल करके बेहतर तरीके से आप शिकार कर सकते हैं और ये दोनों चारा कामयाब है। दोस्तों सर्दी के मौसम में आपको शिकार करना हो तो स्नेक हेड का शिकार करने के लिए यही वाला जिंदा पोठिया मछली इस्तेमाल कीजिए और जल्दी जल्दी शिकार करके घर वापस चले जाइए। अगर आप चाहते हैं कि सर्दी के मौसम में शिकार करने के लिए तो आपको धूप निकलने के बाद आना चाहिए और धूप कम होने से पहले शिकार करके वापस चले जाना चाहिए। सर्दी के मौसम में यही तरीका कामयाब होता है। और पानी से थोड़ा दूर, मतलब पानी के किनारे से थोड़ा दूर अंदर के तरफ चारा डालिए, बेहतर तरीके से शिकार होगा। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों इस तरीक़ा से आपको अगर शिकार मिलता है तो वापस आकर के मुझे ज़रूर रिप्लाई कीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और हमारे channel को ज़रूर सपोर्ट कीजिएगा। ओके दोस्तों, video कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अगर आपको फ़ायदा पहुंचता है तो वापस आकर के ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। ओके दोस्तों, Sundar Bihar देखने के लिए धन्यवाद। Thank you, शुक्रिया।